नमस्कार दोस्तों, दान हिंदू धर्म का एक अटूट अंग है। हिंदू धर्म बिना दान के संभव ही नहीं है। लेकिन यही दान अगर पित्र पक्ष में यानी कि श्राद्ध पक्ष में दिया जाए तो उसका बहुत ही महत्व होता है। इसका कारण यह है कि पित्र पक्ष यानी कि श्राद्ध पक्ष में किए गए दान से आपके पितर प्रसन्न होते हैं, यानी आपके जो पूर्वज हैं वो प्रसन्न होते हैं और उनकी प्रसन्नता के कारण आपको आशीर्वाद की प्राप्ति होती है। किनसे? आपके पूर्वजों से आपको आशीर्वाद की प्राप्ति होती है और इसी आशीर्वाद के बल पे, इसी आशीर्वाद के दम पर आप पूरी दुनिया को जीत सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि पित्र पक्ष में कौन सी वस्तु का या कौन सी धातु का या कौन सी चीज़ का दान करने से किस फल की प्राप्ति होती है तो आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना चाहिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं अभी आपको पूरे 10 दान बताऊंगा। इन दसों दान में से जो भी आपको ठीक लगे वो दान कर सकते हैं। और लास्ट में आपको एक महादान बताऊंगा, जो ये दसों दान अगर नहीं कर पाए तो आप वो अकेला दान भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले दान से। पहला दान है गोदान। इस दान को करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। अगर आपको गाय उपलब्ध ना हो यानी गाय आपको नहीं मिले तो आप संकल्प भी ले सकते हैं कि मेरे को गाय दान करनी है, तो गाय की कीमत के बराबर जो धन है वो आप दान कर सकते हो। दूसरा दान है भूमि का दान। अगर आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं और आप अपनी आर्थिक तंगी को दूर करना चाहते हैं तो आपको भूमि का दान अवश्य करना चाहिए। अगर भूमि देने में आप सक्षम नहीं हो तो आप मिट्टी का भी दान कर सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखें आप सक्षम नहीं हो तो ही मिट्टी का दान करें, अदरवाइज जितनी भी हो सके आप भूमि का दान कर सकते हैं। तीसरा दान है तिल का दान। तिल का दान करने से ग्रहों और नक्षत्रों के अशुभ प्रभाव से बचा जा सकता है और मनुष्य बुरे ग्रहों के प्रकोप से भी बच सकता है। चौथा है स्वर्ण दान यानी सोने का दान। सोने का दान करने से मनुष्य को कर्ज तथा रोगों से छुटकारा मिलता है। अगर आप सोने के दान करने में सक्षम नहीं हो तो कोई भी पीली वस्तु या पीली धातु का दान कर सकते हैं, लेकिन अगर सक्षम है तो आप जरूर करिए, चाहे कितना भी करिए लेकिन जरूर करिए। पांचवा, घी का दान। अगर आप श्राद्ध पक्ष में गाय के घी का उसके पात्र सहित यानी जिसमें घी रखा हुआ है उस पात्र के सहित अगर दान करते हैं तो आपका पारिवारिक जीवन मधुर होता है और घर में किसी प्रकार की कलह या कलेश नहीं रहता। छठा दान, वस्त्रों का दान यानी कपड़े का दान। कपड़े का दान करने वाले व्यक्ति को कभी अपने जीवन में गरीबी का मुंह नहीं देखना पड़ता। लेकिन ध्यान रहे, आप जो वस्त्र या कपड़े दान कर रहे हैं वो नवीन यानी नए होने चाहिए। सातवां दान यानी अनाज का या अन्न का दान।
अगर आप अपने वंश की वृद्धि करना चाहते हैं तो आपको इस श्राद्ध पक्ष में सप्तधान यानी जो 7 प्रकार के धान होते हैं वो, या फिर कोई सा भी अनाज आपको अवश्य दान करना चाहिए। आठवां, गुड़ का दान। अगर आप अपने पितरों को संतुष्ट करना चाहते हैं तो गुड़ का दान अवश्य करें, क्योंकि अगर आपके पितर संतुष्ट है तो उनके आशीर्वाद से आप निरंतर तरक्की करते रहेंगे। नवा दान, चांदी का दान। चांदी के दान से परिवार तथा वंश को मजबूती प्रदान होती है। अगर आप चांदी दान नहीं कर सकते तो आप कोई भी सफ़ेद वस्तु या सफ़ेद धातु का दान कर सकते हैं। 10वां दान, नमक का दान। ऐसा माना जाता है कि नमक के दान के बिना कोई भी दान पूर्ण नहीं होता है, इसलिए नमक का दान अवश्य करना चाहिए। और इसके साथ साथ अगर आप नमक का दान करते हो तो प्रेत आत्माओं से भी आपको मुक्ति मिल जाती है, छुटकारा मिल जाता है। चलिए अब हम बात करते हैं महादान की। अगर आप इनमें से जो भी मैंने 10 दान बताए इनमें से कोई भी दान नहीं कर सकते तो आपको श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करना चाहिए और साथ ही श्रीमद् भागवत गीता को लोगों में दान करना चाहिए, लोगों को बांटना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि श्रीमद् भागवत गीता का दान दूसरे किए गए दान से 10 गुना ज़्यादा फलदायी होता है। यानी कि आप इतने जितने भी अभी मैंने दान बताए उस दान से जो फल की प्राप्ति होती है उससे 10 गुना फल की प्राप्ति गीता जी यानी श्रीमद् भागवत गीता को पढ़ने से या उसको लोगों को बांटने से प्राप्त होगी। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।